हेलो दोस्तों नमसकार में धनेश हूँ और आप कृषक इंड्या, क्रिषक भारत देख रहे हैं दोस्तों प्योर देशी मुर्गी में भी एकदम अच्छा कॉलिटी का देशी मुर्गी याने कि जिसको कहा जाए कि जंगली मुर्गी टैप का क्वालिटी होता है वो एकदम ज्यादा अच्छा क्वालिटी का देशी मुर्गी माना जाता है तो मेरे पास ऐसे तो पूरे ही प्योर देशी मुर्गियां है लेकिन अच्छा quality का आपको मैं pure dacy दिखाता हूं और जो थोड़ा low quality का है वो भी आप लोग को दिखा रहा हूं ये जो आप देख रहे हैं मुर्गी ये थोड़ा low quality का है देख लीजिए ये कड़कनात और pure dacy का mix है और जो जंगली quality का बोल रहा हूँ वो आप इसको थोड़ा जूम करके मैं आपनों को दिखा रहा हूँ ये देखी ये दोस्तों एकदम जबरजस्त quality का देशी मुर्गी और ये मुर्गा भी same वैसे ही अच्छा quality का है और आपनों को दिखा रहा देता हूँ वैसे ही अच्छा का देशी है लेकिन इसका पैर देख लिजिए और इसका शरीर भी एकदम उम्रक हिसाब से थोड़ा बढ़ा है अभी अभी ये ट्रासिंग करना स्टार्ट कई ह्या है तो ये एकदम पीओर लेकिन ये कभी ने-कभी थोड़ा बहुत करकिंग हुआ होगा और ये और प्यू प्यूर देसी का mix है, यह जो आपको दिख रही है मुर्गी, यह भी एकदम A1 quality का है, यह जो अभी उस साइड वाला नहीं, जो यह वाली मैं आपको दिखा देता हूँ, यह वाली, यह वाली जो है, यह बहुत ही अच्छा quality की प्यूर देसी मुर्गी है, और एक और है, यह द थोड़ा साथ देख सकते हैं कितना अच्छा क्वालिटी है ये है एकदम जंगली टैप का क्वालिटी बहुत अच्छा क्वालिटी और ये जो वाइट मूर्गी है वो भी बहुत ही अच्छा क्वालिटी की मूर्गी है दोस्तों ये जो देशी मूर्गी है इसका देखिए थ यानि क्रास तो नहीं बोलना चाहिए हलका फूल का क्रास है तो वह वाइट आ जाता है कम मात्रा में लेकिन अगर सोनाली को देखेंगे कड़कनात को तो खेर उसका वाइट काला ही रहता है और अन्य जो ब्रीड है जितने भी क्रास ब्रीड है एफफजी है सोनाली है उनमें ये वाइट वाला भाग नहीं दिखेगा जो कान के पास दिख रहा है आपको जूम करके दिखा देता हूं ये देखिए जो कान के पास वाइट दिख रहा है और अगर मुर्गा है तो उसमें तो और एकदम जादा दिखता है जो वाइट वाला भाग है और ये है ये भी मु और अगर आप भी देशी मूर्गी लेने जाते हैं तो इन चीजों का ध्यान रखें शरीर का बनावाथ हिन का बता देता है कि किस तरह का क्वालिटी है यह देख लिजी यह जो छोटा मूर्गी है यह तो देशी है रहने के लिए लेकिन एफेब्जी टाइप का इसमें कलर आ गया है तो इसको तो आप एक बार देख कर ही पहचान जाएंगे कि इसका क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है तो यह भी छोटी है और जब थोड़ा सा साइज बड़ा हो जाएगा तो इसको मुझे सेल कर देना है इसको नहीं रखना है क्योंकि ऐसे ही कलर का चूजा निकल नहीं करते हैं तो अगर ऐसी कलर में प्योर देशी भी है तो लोग इसको क्रासिंग समझते हैं या तो एफफजी समझते हैं क्योंकि लोगों को उतना ज्यादा जानकारी नहीं होता है प्योर को प्योर को जो है लो क्वालिटी समझेंगे लो क्वालिटी के मुर्गी को आपको ज़्यादा जानकारी रहता है और यह देख लीजिए यह जो फिमेल है कड़कनाथ है और इसके चुझे जो हैं देशी के साथ क्रास है तो मेरे को एक अच्छा क्वालिटी का प्योर कड़कनाथ भी लाना है ताकि कड़कनाथ के प्योर देशी चुझे निकले और खु जुरूर बताएं और इसका पेर जो है थोड़ा सा वाइट वाइट दिख रहा है वीडियो के कारण लेकिन ऐसा है नहीं थोड़ा सा और काला है और वैसे भी एकदम ज्यादा काला नहीं होता है कड़कनाथ बोलने से लोग काला ही काला नजर आता है लेकिन उतना काला भी नहीं होता है तो ठीक है दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना है और आप भी जो प्योर देशी मूर्गी के क्वालिटी के बारे में जानते होंगे क्या क्या उसका पहचान होना चाहिए तो मुझे कमेंट करके आप जूरू बताएं मैं वसी ही क्वालिटी का चूजा फिर चूजा या मुर्गी जो भी खरिदना रहएगा